मैं हूँ आयुश्मा और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट कपिल शर्मा के कॉमेडी शो में एक दमदार किरदार खजूर का नाम तो आप सब ने सुना ही होगा दरसल वो कार्थिके ही हैं जो निभाते हैं खजूर का जबरदस किरदार कपिल के शो में अपनी कॉमेडी से धमाल मचारे इस नने कलाकार के संघर्ष के बारे में सुन कर आपकी आखे नम हो जाएंगी कॉमेडी शो में आने से पहले दो वक्त की रोटी भी मुश्कल से नसीब होती थी कार्थिके और उसके परिवार को बिहार में पटना के एक छोटे से गाउं के रहने वाले हैं कार्थिके राज कार्थिके के पिता मजदूरी कर घर का खर्चा चलाय करते थे कार्थिके के घर में इतनी गरीबी थी कि मुश्कल से उनके घर में दो वक्त का खाना बन पाता था दाल चावल सबजी बनने पर उसे पाटी कहते थे कार्थिके इतनी गरीबी और लाख मुश्किलों के बाद भी कार्थिके के पिता ने उसके और उसके भाई बहनों की पढ़ाईयों में कोई कमी नहीं रखी है अपना पेट काट कर भी उन्हें अच्छी शिक्षा देने की कोशिश की क्योंकि वो जानते थे कि एक अच्छे भविश्ची के लिए शिक्षा कितनी महत्वपूर है हलाकी कार्थिके अपने चोटे भाई अविशे के साथ स्कूल जाय करते थे लेकिन पढ़ाई में उनका मन जरा भी नहीं लगता था वो अपना सारा दिन बस्ती में बच्चों के साथ खेल कर बिताय करते थे कार्थिके और उनके भाई दोनों को ही आक्टिंग में काफी रुची है इसी के चलते उन्होंने एक एंजियो स्कूल में दाखिला लिया जहां आक्टिंग सिखाई जाती थी दोनोंने काफी समय तक वहां आक्टिंग की बारी क्यां सीखी लेकिन साल 2013 में कार्थिके की किस्मत ने कर्वतली और उनका चैन टीवी के कॉमेडी शो बेस्ट ज्रामे बाज में हुआ इस शो में उनका चैन उनके और उनके परिवार के लिए एक बहुत बड़ी उपलब दी थी इसके बार शो की टीम कार्थिके और उनके साथ चैनीत और बच्चों को कुलकाता लेकर गई कुलकाता में पहली बार कार्थिके को एक बड़े होटल के AC रूम में रुकने का मौका मिला होटल में मिलने वाले खाने को वो आधा कर बाकी छुपा लिया करते थे फिर वो बच्या हुआ खाना एकटा करके घर जाकर अपनी मा को देते हुए कहते थे कि उन्होंने कभी बड़े होटल का खाना नहीं खाया इसलिए उसने वो खाना चुरा लिया शो के छटे राउंड में पहुचने के बाद कपिल शर्मा की नजर कार्तिके पर पड़ी कपिल को उसकी कॉमेडी काफी पसंद आई फिर उन्होंने उसे अपने शो में काम करने का मौका दिया इसी के बड़ुलत आज कार्तिके राज खजूर के नाम से सभी के दिलों पर च्छा गए है 12 साल के कार्तिके राज जो मुंबाई में रहते हैं और आक्टिंग के साथ साथ अपनी पढ़ाई भी करते हैं कार्तिके का संगश भरा ये जीवन हर उस इंसान के लिए प्रेना दायक है जो अपने सपनों के लिए जिंदगी की परिस्थितियों से हार नहीं मानता फिल्हाल इस वीडियो में इतना ही टेलेविजिन और बॉलिवुड की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे ये फिल्मी बीट